हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Stock Experts में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे TTML के शेयर के बारे में, यानी कि Tata Tele Services Maharashtra limited के शेयर के बारे में। अगर आप हमारे चैनल को फॉलो करते आ रहे हैं तो हम एक के बाद एक TTML से रिलेटेड जितने भी अपडेट आ रहे हैं वो सभी आपसे शेयर करते जा रहे हैं। वेल, आज का वीडियो दोस्तों थोड़ा सा अलग रहने वाला है। अगर हम देखें तो वेल TTML से रिलेटेड कोई अपडेट तो नहीं आ रहा है, लेकिन इसमें आज के दिन जैसी हमें हलचल देखने मिली, साथ ही साथ जो काफ़ी सारे यूट्यूब के वीडियो यहाँ पे वायरल हो रहे हैं जो कि TTML के शेयर को नीचे गिरता हुआ बता रहे हैं, इन सभी के बारे में हम आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो अगर आप TTML के शेयर को फॉलो करते हैं, इसमें इन्वेस्टेड हैं या इन्वेस्ट करने के लिए सोच रहे हैं तो ये वीडियो अंत तक ज़रूर देखिएगा। और चलिए जल्दी से स्टार्ट कर देते हैं आज का ये वीडियो TTML के शेयर से रिलेटेड। दोस्तों, आज के दिन अगर हम देखें तो TTML की शेयर की जो प्राइस थी वो लगभग 38.60 रुपीज़ के आसपास क्लोज़ हुई है। इसमें आज के दिन हमें काफ़ी हलचल देखने मिली, लगभग 10% के आसपास गिरावट भी देखने मिला और 5% के आसपास अपर सर्किट भी देखने मिला, जो कि पिछले दिनों से होता आ रहा है। ऐसा अगर आप देखेंगे तो पिछले 2-3 बार हो चुका है जब 10% के आसपास हमें TTML के शेयर में गिरावट भी देखने मिला और वापस से इसमें अपर सर्किट लगते हुए दिखा। वेल, यहाँ पे दोस्तों दो ही चीज़ें हो रही हैं। अगर हम देखें तो operators अपना गेम खेलने की कोशिश कर रहे हैं और साथ ही साथ अगर हम देखें तो बुकिंग प्रॉफिट है, प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे दूसरा रीज़न हो सकता है। अगर हम देखें सबसे पहली बात तो जैसे मैंने आपको एक फैक्ट बताया था कि TTML का जो मैक्सिमम शेयर है जो पब्लिकली है वो operators के पास नहीं है ज़्यादा, रिटेलर्स के पास इसका शेयर ज़्यादा है। रिटेल investors की अगर मैं बात करूं तो वो इसमें ज़्यादा होल्ड करते हैं और इसीलिए इसी का फ़ायदा operators उठाने की कोशिश कर रहे हैं। वो उनसे ये शेयर अगर हम देखें तो किसी भी तरह अपने कब्ज़े में लेना चाहते हैं, ये यहाँ पे ये panic क्रिएट करके करना चाहते हैं। और साथ ही साथ अगर हम देखें तो दूसरा रीज़न जो TTML के शेयर में हमें देखने मिल रहा है वो प्रॉफिट बुकिंग है। अगर आपने खुद ही TTML के शेयर को फॉलो किया होगा तो पिछले एक सालों में ये टू रुपीज़ के आसपास शेयर था और लगभग फोर्टी रुपीज़ के आसपास ये पहुंचने वाला है, यानी कि आप खुद ही देखेंगे तो वन थाउजेंड परसेंट के आसपास हमें रिटर्न देखने मिल रहा है। एक साल में इतना रिटर्न आप खुद ही सोचिए दोस्तों, किसी भी इन्वेस्टर को अगर मिलेगा तो वो क्या यहाँ पे प्रॉफिट बुक करना चाहेगा कि नहीं चाहेगा। वेल, यही दोस्तों यहाँ पे हमें देखने मिल रहा है। जो बड़े-बड़े investors थे जिनको मालूम था TTML के बारे में ऐसी आगे चीज़ें होने वाली है, उन सभी ने टू रुपीज़ के आसपास ये शेयर को बाय किया था और काफ़ी हैवी वॉल्यूम में बाय किया था, वही हमें यहाँ पे देखने मिल रहा है। लगभग दोस्तों अगर आप देखेंगे तो जो भी बड़े बड़े investors थे वो TTML को टू या थ्री रुपीज़ के आसपास उन्होंने बाय किया था और अभी उनका प्राइस वन थाउजेंड परसेंट के आसपास पहुँच चुका है। उन्हें प्रॉफिट वन थाउजेंड परसेंट के आसपास हो गया है और यही एक रीज़न है जिसकी वजह से वो प्रॉफिट बुक करने की कोशिश कर रहे हैं। मे बी इसमें से काफ़ी सारे investors अभी प्रॉफिट बुक ना करें और as a long term investors के लिए वो भी जा रहे हों, लेकिन कुछ investors दोस्तों ऐसे होते हैं जो अपना प्रॉफिट बुक करके यहाँ से हटना चाहते हैं और वही हमें यहाँ पे भी देखने मिल रहा है। पहला तो operators का गेम और दूसरा प्रॉफिट बुकिंग है, जिसकी वजह से TTML के शेयर में हमें ऐसी गिरावट देखने मिल रही है। सबसे पहली बात तो दोस्तों आपके मन में जो क्वेश्चन आ रहा होगा कि TTML का शेयर क्या आने वाले दिनों में मे बी गिर सकता है या नहीं गिर सकता है। वेल, इसका अगर दोस्तों मैं आपको एक सिंपल आंसर दूँ तो मे बी इसमें हाँ भी हो सकती है और ना भी हो सकती है। अगर आप देखेंगे तो पिछले छः महीनों के अंदर या एक मंथ की ही अगर हम बात कर लें तो TTML का शेयर लगभग तीन गुना हो गया है। 300 परसेंट के आसपास हमें रिटर्न देखने मिल गया है और जब इसकी प्राइस ट्वेल्व रुपीज़ के आसपास थी तब मार्केट में दोस्तों काफ़ी चर्चाएँ थी TTML से रिलेटेड, काफ़ी सारी TTML से रिलेटेड बातें थी और इसे as a multi bagger stock देखा जा रहा था और वही इसने पिछले एक मंथ के अंदर रिटर्न दिया है। तो ये भी रीज़न हो सकता है कि काफ़ी सारे इन्वेस्टर इसमें अपना प्रॉफिट बुक करने की कोशिश कर रहे हैं। तो मे बी आने वाले दिनों में हमें इसमें गिरावट देखने मिले, बट यहाँ पे हम आपका ध्यान as a short term profit के लिए नहीं देखना चाहेंगे। अगर आप हमारी पर्सनल सजेशन देखें तो लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप देखते हैं TTML के शेयर में या कोई भी शेयर में देखते हैं, जैसे कि वॉरेन बफेट सर बोलते हैं कंपाउंडिंग इंटरेस्ट दोस्तों दुनिया का आठवां अजूबा है और वैसा ही हमें कंपाउंडिंग इंटरेस्ट यहाँ पे TTML के शेयर में भी देखने मिल सकता है। अगर आप आने वाले दो तीन सालों के लिए देख रहे हैं, यानी कि अगर आप देखेंगे तो TTML से रिलेटेड पहली बात तो दोस्तों जो अच्छी अच्छी बातें हो रही हैं उसे मैं आपको यहाँ पे आपके सामने रखना चाहूँगा। चाहे इसके बिज़नेस मॉडल से रिलेटेड हो या इसमें अगर आप प्रमोटर होल्डिंग भी देखेंगे तो टाटा ग्रुप इसमें 75 परसेंट तक ओन करते हैं। ये सबसे अच्छी बात हमें देखने मिलती है और इसे टाटा सन्स रिवाइव करने की कोशिश कर रहे हैं। इसका अभी-अभी बिज़नेस का दोस्तों नाम भी चेंज किया गया है, इनके ऑब्जेक्टिव भी चेंज किए गए हैं, पूरा इनका मॉडल ही चेंज कर दिया गया है। अगर आप देखेंगे तो TTML को यहाँ पे TTBS किया गया था, टाटा टेली बिजनेस सर्विसेज, और इसे एज अ TCS की तरह देखा जा रहा है। साथ ही साथ सुपर ऐप में जो कंट्रीब्यूशन है दोस्तों यहाँ पे TTML का भी होने वाला है। तो यही दो तीन रीज़न है। और इसमें जो TTML में अगर आप देखेंगे तो जो प्रमोटर होल्डिंग है, ये तीनों जो दो तीन रीज़न यहाँ पे बड़े-बड़े बन के आ रहे हैं, ये सभी आने वाले दिनों में TTML के शेयर को फ़ायदा देने ही वाले हैं।
और अगर आप टाटा ग्रुप के कोई भी शेयर की बात कर लें तो उनकी वैल्यू काफ़ी अच्छी हमें देखने मिलती है एज़ कंपेयर टू TTML, जो कि टाटा ग्रुप का ही एक कंपनी है। और इसीलिए आने वाले दिनों में, आने वाले कुछ सालों में TTML के शेयर में हमें एज अ ग्रोथ पोटेंशियल देखने मिल रहा है। बाकी अगर आप देखेंगे तो शॉर्ट टर्म के लिए यहाँ पे मे भी हमें गिरावट देखने मिले या ना भी देखने मिले, ऐसा भी हो सकता है। यहाँ पे मार्केट पे हम भरोसा नहीं कर सकते हैं, लेकिन as a long term investor अगर आप देखते हैं, जैसे कि हम आपको बोलते आ रहे हैं, अगर आप एज अ लॉन्ग टर्म के लिए कोई भी शेयर में इन्वेस्ट करते हैं तो वहाँ पे आपको कंपाउंडिंग इंटरेस्ट देखने मिलता है और वही आपको देखने मिलेगा। अभी तक जिसने भी दोस्तों, आप खुद ही सोचिए, जिसने टू रुपीज़ के आसपास इन्वेस्ट किया था उसे फोर्टी रुपीज़ के आसपास प्राइस देखने मिल रही है, यानी कि वन थाउजेंड परसेंट के आसपास का रिटर्न। और ऐसा मे बी आने वाले दिनों में आपको भी देखने मिले as a long term investor के लिए। या अगर आप पहले के इन्वेस्टर देखेंगे तो उन्होंने एक साल होल्ड किया है और यही हम आपको समझाने की कोशिश करना चाह रहे हैं आज के इस वीडियो के माध्यम से। अगर आप मार्केट में देखेंगे तो TTML से रिलेटेड काफ़ी पैनिक भी क्रिएट किया जा रहा है, तो यहाँ पे अगर आप as a short term investor देख रहे हैं तो मे बी आप अपना प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं, लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करने के लिए सोच रहे हैं तो TTML का शेयर आने वाले दिनों में आपको प्रॉफिट देगा, ऐसा हो सकता है। यहाँ पे दोस्तों काफ़ी सारी संभावनाएं हैं जो हम आपको यहाँ पे आज इस वीडियो के माध्यम से बता रहे हैं। share market में कुछ भी हो सकता है, तो इसे आप एज अ financial advice मत लीजिए दोस्तों, लेकिन यहाँ पे हम आपको एज अ सजेशन, अपना सजेशन बता रहे हैं, हम क्या सोचते हैं TTML के शेयर से रिलेटेड। और हमें आशा है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, और अगर आप इसे होल्ड कर रहे हैं तो एक बार फिर से लाइक करके ज़रूर बताइएगा कि आप इसे होल्ड कर रहे हैं और TTML में आपको काफ़ी भरोसा है। इसी के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद।